इस शहर को मंदिरों का शहर, देश की धार्मिक राजधानी, दीपों का शहर, भगवान शिव की नगरी, ज्ञान नगरी, ऐसे कई नामों से संबोधित किया जाता है। इस अति प्राचीन, अल्हड़, मस्त, निराले, अनूठे शहर में इन दिनों सियासी पारा मौसमी तपिश को मात दे रहा है। यहां से देश के पीएम खुद चुनावी मैदान में है। नमस्कार, मैं हूं ज्ञानेंद्र शुक्ला। यूपी का ज्ञान में आज चर्चा करेंगे वाराणसी संसदीय सीट की। यूपी के पूर्वी छोर पर गंगा नदी के बाईं ओर के वक्राकार तट पर स्थित है यह शहर। यहां वाराणसी जिले का मुख्यालय और वाराणसी मंडल का मुख्यालय भी है। यह शहर मिर्जापुर, जौनपुर, गाजीपुर, चंदौली और भदोही इन जिलों से इसकी सरहद घिरी हुई है। हिंदू धर्म का यह अत्यंत पवित्र तीर्थ स्थल है। इसे अविमुक्त क्षेत्र भी कहा जाता है, जहां जन्म मृत्यु के चक्र से मुक्ति मिल जाती है। जैन और बौद्ध धर्म के अनुयायियों की आस्था भी इस क्षेत्र से जुड़ी हुई है। गौतम बुद्ध ने अपना प्रथम प्रवचन यहीं के निकट सारनाथ में दिया था। प्राचीन काल से काशी मलमल और रेशमी कपड़ों के साथ ही इत्र, हाथी दांत और शिल्पकला का प्रमुख औद्योगिक केंद्र हुआ करता था। प्रसिद्ध चीनी यात्री ह्वेनसांग ने यहां का विस्तृत वर्णन अपने यात्रा वृतांत में किया है। जो वाराणसी नाम है ये दो स्थानीय नदियों वरुणा और असी इनके संगम से बना हुआ है। अमेरिकी लेखक मार्क ट्वेन लिखते हैं कि बनारस इतिहास से भी पुरातन है, प्राचीन है, परंपराओं से भी पुराना है, किंवदंतियों यानी लीजेंड से भी प्राचीन है, और जब इन सबको एकत्र कर दें तो उस संग्रह से भी दोगुना प्राचीन है। ऋग्वेद में इसे काशी कहा गया। काशी शब्द सर्वप्रथम अथर्ववेद की पिप्पलाद शाखा से उपजा है। हिंदुओं की सप्तपुरियों में से एक काशी का वर्णन शतपथ ब्राह्मण, रामायण और महाभारत में भी किया गया। स्कंद पुराण के अनुसार इस शहर की स्थापना स्वयं भगवान शिव ने 5000 वर्ष पूर्व की थी। महाभारत काल में काशी नरेश पांडवों की तरफ से युद्ध लड़े थे। इतना प्राचीन है इसका सिरा। मगध और कौशल का भी यहां पर आधिपत्य रहा। आधुनिक काशी राज की स्थापना काशी नरेश मनसाराम सिंह ने सन 1725 ईस्वी में की। इनके पुत्र राजा बलवंत ने रामनगर किले का निर्माण कराया, जहां पर अभी भी काशी नरेश के वंशज निवास करते हैं। बलवंत सिंह के बेटे राजा चेत सिंह ने अंग्रेजों से डटकर मुकाबला किया। कहा जाता है कि चेत सिंह से जब अंग्रेज हार गए थे तो वारेन हेस्टिंग्स जान बचाने के लिए स्त्री का भेष रखकर पलायन किया था उन्होंने। हालांकि बाद में बड़ी संख्या में अंग्रेज आए और उन्होंने चेत सिंह को हरा दिया। वे निर्वासित होकर ग्वालियर चले गए, जहां उनकी मृत्यु हो गई। यहां शिवाला घाट के नजदीक चेत सिंह का किला आज भी मौजूद है। ब्रिटिश शासन के अधीन 1910 में वाराणसी को नया भारतीय राज्य बनाया गया था। रामनगर को इसका मुख्यालय बनाया गया था। काशी नरेश अभी भी इसी रामनगर में किले में इसी में निवास करते हैं। हिंदुस्तानी शास्त्रीय संगीत का बनारस घराना तो अति प्रसिद्ध रहा है।
इसी काशी में कई दार्शनिक, कवि, लेखक, संगीतज्ञ रहे हैं, जिनमें कबीर, बल्लभाचार्य, रविदास, स्वामी रामानंद, तैलंग स्वामी, मुंशी प्रेमचंद, जयशंकर प्रसाद, आचार्य रामचंद्र शुक्ल, पंडित रविशंकर, गिरिजा देवी, पंडित हरिप्रसाद चौरसिया और शहनाई वादक उत्साह उस्ताद बिस्मिल्लाह खान। गोस्वामी तुलसीदास ने रामचरितमानस यहीं पर लिखा था। शिक्षा का ये बड़ा केंद्र रहा है। यहाँ नामी ग्रामी चार बड़े विश्वविद्यालय हैं। बनारस हिंदू विश्वविद्यालय यानी BHU, Mahatma Gandhi Kashi Vidyapeeth, Central Institute of Higher Tibetan Studies और संपूर्णानंद संस्कृत विश्वविद्यालय। शिक्षा के मामले में प्राचीन काल से बनारस मशहूर रहा है। अपने घाटों के लिए भी ये काफी प्रसिद्ध रहा है। यहाँ अस्सी घाट, दशाश्वमेध घाट, मणिकर्णिका घाट, ऐसे तमाम घाट यहाँ पर मौजूद हैं। मराठा शासकों सिंधिया, होलकर, भोंसले और पेशवा ने भी वाराणसी को संरक्षण दिया। यहाँ पर कई निर्माण कराए। यहाँ का सारनाथ और श्री काशी विश्वनाथ धाम ये धार्मिक आस्था का बड़ा केंद्र है। अब बात करते हैं यहाँ के उद्योग धंधों की, यहाँ विकास के पहलू की। भारतीय रेल इंजन निर्माण के लिए बनारस रेल इंजन कारखाना यहीं पर है। लॉर्ड मेकाले ने लिखा था कि वाराणसी वो नगर है जिसमें समृद्धि, धन संपदा, जनसंख्या, गरिमा एवं पवित्रता एशिया में सर्वोच्च शिखर पर है, सर्वोत्तम है। यहाँ के व्यापारिक महत्व की उपमा उसने कहा, में लिखा था कि बनारस की खड्डियों से महीनतम रेशम निकलता है जो सेंट जेम्स और वर्सेल्स के मंडपों की शोभा बढ़ाता है। दरअसल बनारसी रेशमी साड़ी अपनी भव्यता और गुणवत्ता के लिए दुनिया भर में मशहूर है। बारीक बुने हुए रेशम से बनी हुई इन साड़ियों पर सोने और चांदी के ब्रोकेड या जरी का काम किया जाता है। प्राचीन काल से ये शहर हस्तशिल्प कला का प्रमुख केंद्र रहा है। ये काम यहाँ के ओडीओपी यानी वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट के तहत भी शामिल है। यहाँ पीतल, तांबे के बर्तन, हाथी दांत का काम, ग्लास यानी कांच की चूड़ियां, लकड़ी, पत्थर और मिट्टी के खिलौने और सोने के आभूषण, ये काम, ये शिल्प जो है अति प्रसिद्ध हैं। बड़ी तादाद में इनसे इन, ये काम होते हैं। इन्वेस्टर समिट के दौरान यहाँ पंद्रह हजार करोड़ रुपए से ज़्यादा के निवेश आए। इसमें पर्यटन विभाग के में सबसे ज़्यादा निवेश था, सात हजार करोड़ से ज़्यादा का निवेश। और निवेश के जो तैंतीस प्रोजेक्ट हैं वो धरातल पर उतर चुके हैं और जल्द ही अन्य प्रोजेक्ट भी तैयार हो जाएंगे, जिससे बड़े पैमाने पर रोजगार का सृजन होगा। और उम्मीद है कि इसके जरिए ना सिर्फ बनारस बल्कि पूर्वांचल में आर्थिक उदय का जो सपना है वो साकार हो सकेगा। चंदौली, अब इस जो चंदौली जिले के हिस्से वाली जो सीट को जो बनारस ईस्ट कहते थे, अब यहाँ से हम चुनावी इतिहास की बात करते हैं। बनारस जो सीट थी बनारस सेंट्रल कहलाती थी। तब उन्नीस सौ बावन, उन्नीस सौ सत्तावन, उन्नीस सौ बासठ में जीत की हैट्रिक लगाई थी कांग्रेस के रघुनाथ सिंह ने। उन्नीस सौ सड़सठ में यहाँ से भाकपा मार्क्सवादी के सत्यनारायण सिंह चुनाव जीते थे। उन्नीस सौ इकहत्तर में कांग्रेस के राजाराम शास्त्री सांसद बने। उन्नीस सौ सतहत्तर में इमरजेंसी के बाद जनता पार्टी के चंद्रशेखर ने जीत दर्ज की, जो बाद में देश के प्रधानमंत्री भी बने।
1980 में कांग्रेस के पंडित कमलापति त्रिपाठी और उन्नीस सौ चौरासी में कांग्रेस के ही श्यामलाल यादव यहां से चुनाव जीते थे। उन्नीस सौ नवासी में जनता दल से यहां अनिश शास्त्री यहां पर सांसद बने। उन्नीस सौ इक्यानवे में बीजेपी के प्रत्याशी के तौर पर श्रीश चंद्र दीक्षित यहां से चुनाव जीते। ये उत्तर प्रदेश के डीजीपी भी, पुलिस महानिदेशक भी रहे थे। इसके बाद लगातार तीन बार यहां बीजेपी ने ही जीत दर्ज की। उन्नीस सौ छियानवे, उन्नीस सौ अट्ठानवे और उन्नीस सौ निन्यानवे में बीजेपी प्रत्याशी के तौर पर शंकर प्रसाद जायसवाल ने यहां जीत की हैट्रिक लगाई। 2004 में कांग्रेस के डॉक्टर राजेश कुमार मिश्रा यहां से चुनाव जीते और सांसद बने। तो 2009 में बीजेपी के दिग्गज नेता डॉक्टर मुरली मनोहर जोशी यहां के सांसद चुने गए, जिन्होंने माफिया सरगना मुख्तार अंसारी को कड़े मुकाबले में कांटे की टक्कर के बाद महज सत्रह हजार दो सौ ग्यारह वोटों से ही हरा पाए थे। कांग्रेस के अजय राय तीसरे पायदान पर रहे थे। 2014 में इस सीट पर चुनाव लड़े नरेंद्र मोदी, जिन्हें इस सीट पर पांच लाख इक्यासी हजार बाईस वोट प्राप्त हुए। और इनके मुकाबले में उतरे आम आदमी पार्टी के नेता अरविंद केजरीवाल, उन्हें दो लाख नौ हजार दो सौ अड़तीस वोट ही मिले थे। और मोदी ने पहला अपना चुनाव यहां से पर तीन लाख इकहत्तर हजार सात सौ चौरासी वोटों के मार्जिन से जीता। इसके बाद वो देश के प्रधानमंत्री बने। साल 2019 में बीजेपी प्रत्याशी के तौर पर मोदी ने इस सीट से दूसरी बार जीत दर्ज की। उन्होंने छह लाख चौहत्तर हजार छह सौ चौंसठ वोट, वोट हासिल किए। समाजवादी पार्टी की शालिनी यादव को चार लाख उन्यासी हजार वोटों से परास्त कर दिया। कांग्रेस के अजय राय भी 2019 में तब वो भी लड़े थे तब भी, और उन्हें एक लाख बावन हजार पांच सौ अड़तालीस वोट मिले थे। इस संसदीय सीट पर कुल उन्नीस लाख बासठ हजार नौ सौ अड़तालीस वोटर हैं, जिनमें बीस फीसदी मुस्लिम वोटर्स हैं। इस क्षेत्र में सर्वाधिक आबादी ओबीसी वोटर्स की है, जिनमें निषाद, चौहान, राजभर ये बिरादरियां बड़ी तादाद में हैं। दो लाख कुर्मी वोटर हैं यहाँ पर, एक लाख यादव हैं, दो लाख वैश्य बिरादरी के भी वोटर हैं। इसके साथ ही यहाँ पर ब्राह्मण, राजपूत, भूमिहार, कायस्थ ये भी बिरादरियां हैं। अनुसूचित जनजाति के भी वोटर्स इस सीट पर मौजूद हैं। हालांकि इस सीट पर जो जाति समीकरण है ये बेमानी हो जाते हैं, बेअसर साबित हुए हैं, क्योंकि यहाँ पर खुद PM MODI जब चुनाव लड़ते हैं। वाराणसी संसदीय सीट के तहत पांच विधानसभा सीटें शामिल हैं। साल 2022 के जब विधानसभा चुनाव हुए तो इनमें से चार सीटें बीजेपी को और एक उसकी सहयोगी पार्टी अपना दल सोनेलाल को मिली। रोहनिया से अपना दल सोनेलाल के सुनील पटेल विधायक हैं, जबकि वाराणसी उत्तरी से रविंद्र जायसवाल, वाराणसी दक्षिण से नीलकंठ तिवारी, वाराणसी कैंट से सौरभ श्रीवास्तव और सेवापुरी से नील रतन सिंह पटेल बीजेपी के ये विधायक हैं मौजूदा विधानसभा में। अब 2024 की चुनावी जंग की बात करें तो इस सीट पर इस बार सात प्रत्याशी चुनावी मैदान में हैं। पीएम नरेंद्र मोदी फिर से बीजेपी प्रत्याशी के तौर पर चुनाव लड़ रहे हैं, जिनसे मुकाबला कर रहे हैं समाजवादी पार्टी कांग्रेस गठबंधन से कांग्रेस के अजय राय और बीएसपी से अतहर जमाल लारी।
मायावती ने पहले यहां से पूर्व पार्षद सैयद नियाज अली को उतारा था, उनके नाम का ऐलान किया था, लेकिन फिर उनका टिकट काट दिया और लारी को चुनावी मैदान में उतार दिया। ये लारी चार दशकों से अधिक वक्त से सियासत में सक्रिय हैं। जनता दल, समाजवादी पार्टी, अपना दल और कौमी एकता दल, मुख्तार अंसारी वाली, इन पार्टियों में रह चुके हैं। उन्नीस सौ चौरासी में जनता पार्टी के टिकट से चुनाव लड़े थे, लेकिन हार गए थे। साल 2004 में अपना दल से चुनाव लड़े, लेकिन तिरानवे हजार दो सौ अट्ठाईस वोट पाए और तीसरे स्थान पर रहे। अब बात अगर कांग्रेस के अजय राय की करें तो अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद यानी एबीवीपी, आरएसएस, राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ में रहे, उससे जुड़े रहे। उसके बाद नब्बे के दशक में राम मंदिर आंदोलन में भी हिस्सा लिया इन्होंने। बीजेपी में रहते हुए तीन बार ये विधायक भी चुने गए, लेकिन साल 2009 में इनका मोह भंग हो गया बीजेपी से, ये समाजवादी पार्टी में शामिल हो गए। फिर 2012 में कांग्रेस का हिस्सा बन गए। इन दिनों कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष भी हैं अजय राय। लगातार तीन बार वाराणसी सीट से चुनाव लड़े हैं और तीनों बार हारने का रिकॉर्ड बनाया है। यहां चुनाव प्रचार के लिए बीजेपी ने पूरी ताकत झोंक रखी है। यूपी सीएम योगी आदित्यनाथ, मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री मोहन यादव ने यहां पर चुनाव प्रचार किया, तो महाराष्ट्र के सीएम एकनाथ शिंदे, मेघालय के सीएम कॉनराड संगमा ये यहां पर जब पीएम का नामांकन हो रहा था तब उसमें शामिल हुए थे। यूपी के डिप्टी सीएम ब्रजेश पाठक, केशव प्रसाद मौर्य, महाराष्ट्र के डिप्टी सीएम देवेंद्र फडणवीस ने भी यहां पर जमकर चुनाव प्रचार किया। वहीं इंडी गठबंधन की बात करें तो यहां से राहुल गांधी, अखिलेश यादव, प्रियंका और डिंपल यादव ने भी कई सारी सभाएं की, रोड शो किए। पीडीएम गठबंधन की ओर से एआईएमआईएम के असदुद्दीन ओवैसी और अपना दल कमेरावादी की पल्लवी पटेल ने पीडीएम प्रत्याशी गगन प्रका-, प्रकाश यादव वो यहां से चुनाव लड़ रहे हैं, उनके पक्ष में चुनाव प्रचार यहां पर प्रसार किया, चुनाव प्रचार किया। वाराणसी में काशी कॉरिडोर के लोकार्पण के बाद ये पहला आम चुनाव है। वहीं कुछ महीनों पहले ही अयोध्या में राम मंदिर का भव्य प्राण प्रतिष्ठा समारोह हुआ था। जाहिर है इन फैक्टर्स का भी इस चुनाव पर असर दिखाई दे रहा है। काशी में आयोजित नारी वंदन कार्यक्रम के जरिए PM MODI ने अपने चुनावी अभियान का आगाज किया था। फिलहाल इस सीट पर विकास के रथ पर सवार हैं PM MODI, खुद को कर रहे हैं, साबित करना चाहते हैं जीत का दावेदार। अब उनके इस दावे पर जनता कब मोहर लगाएगी, कितने मार्जिन से उन्हें जिताएगी, सारे देश की निगाहें इस ओर बनी हुई हैं। और आप भी बने रहिए पीटीसी न्यूज़ उत्तर प्रदेश के साथ, क्योंकि वाराणसी संसदीय सीट से जुड़े हर चुनावी घटनाओं का, हर चुनावी पहलू का ब्यौरा लेकर हम आपके सामने आते रहेंगे, आपको यहाँ के हर घटनाक्रम से रूबरू कराते रहेंगे। नमस्कार।